हेलो एवरीवन, जैसा कि आपको पता ही होगा कि एनटीए आज NEET result अनाउंस करने वाली थी, जो कि आ चुकी है। अब सारे स्टूडेंट्स जो इस ईयर एग्जाम में अपीयर हुए थे वो अपना रिजल्ट चेक कर सकते हैं। तो हम आज NEET result चेक करने की इजी प्रोसेस आपको स्टेप वाइज बताएंगे और दिखाएंगे। सो लेट्स स्टार्ट। तो आपको सबसे पहले फ़ोन या लैपटॉप में गूगल या क्रोम ओपन कर लेना है। उसके बाद सर्च बार में आपको neet.nta.nic.in या फिर sarkariujala.com या फिर sarkariresult.com टाइप कर लेना है। तो हम sarkariresult.com टाइप कर लेते हैं। ओके, तो इसको हम ओपन कर लेते हैं। उसके बाद हमारे पास एक पेज खुलेगा जो कि सरकारी रिजल्ट्स का है। इसको हम लोग स्क्रॉल करके नीचे लेकर जाएंगे। यहाँ पे सबसे पहले रिजल्ट का ऑप्शन आ रहा है। इसमें फर्स्ट पॉइंट NTA NEET UG 2022 result का ऑप्शन आ रहा है। इस पर हम लोग को क्लिक करना है और फिर से एक पेज खुलेगा, उसको हम लोग को स्क्रॉल करके नीचे लेकर जाना है। ओके, यहाँ पे इस, इस पेज में सम यूजफुल इंपॉर्टेंट लिंक्स का एक ऑप्शन मिलेगा। वहाँ पे आपको बहुत सारे लिंक्स मिलेंगे। यहाँ सबसे पहले हम लोग हमारा डाउनलोड रिजल्ट का ऑप्शन आएगा, उस पर लिंक वन, लिंक टू, लिंक थ्री तीन ऑप्शंस दिए हुए हैं। इसमें से किसी पे भी हम क्लिक करके अपना रिजल्ट चेक कर सकते हैं। ओके, तो हम लिंक टू पे कर लेते हैं। ओके, ये पेज हमारा खुल चुका है, जहाँ से हम लोग को application number, date of birth और सिक्योरिटी पिन डालकर सबमिट करना है, जिससे हमारा रिजल्ट ओपन हो जाएगा। तो हम चेक कर लेते हैं। अब हम इसमें सिक्योरिटी पिन डाल देते हैं। हमने सारा कुछ फिल कर लिया। अब इसको हम लोग सबमिट कर देते हैं। ओके, हमारे पास रिजल्ट खुल चुका है, जैसे कि आप देख सकते हैं, और यहाँ पे सारे मार्क्स वगैरह भी हमारे दिए हुए हैं। Okay, hope you will get all the information. If you liked it, then do give thumbs up and make sure leave a comment below and don't forget to subscribe channel for more updates. Thank you so much for watching and don't forget to share this video with your friends.